हमारी चैनल GYAN VISHESH को सब्सक्राइब करो और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकन दबाइए।
नमस्कार दोस्तों, मैं ईश्वर सोलंकी और आप देख रहे हैं GYAN VISHESH।
दोस्तों, मैं हाजिर हूँ एक नए वृक्ष की जानकारी लेकर। आज हम लसोड़ा की पहचान करेंगे और इसके Ayurvedic फायदे की बात करेंगे। लसोड़ा एक मध्यम आकार का वृक्ष होता है। ये लगभग सारे भारतवर्ष में उत्पन्न होता है। ये ज़्यादातर नदी के किनारों पर और जंगलों में पाया जाता है। ये ज़्यादातर पंजाब, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में विशेष रूप से उत्पन्न होता है। इसका संस्कृत नाम सेलू, बहुवारक, श्लेष्मातक और करबुदार है। इसे हिंदी में भोंकर और टेटी से जानते हैं, पंजाबी में लसोड़ा कहते हैं और गुजराती में गुंदा से जानते हैं। इसका अंग्रेजी नाम इंडियन चेरी और बर्ड लाइम ट्री है। cordia dichotoma इसका लैटिन नाम है। इसकी दो प्रजातियां पाई जाती है, एक छोटा लसोड़ा और दूसरा बड़ा लसोड़ा। ये बड़ा लसोड़ा का वृक्ष है। लसोड़ा को साधारण भाषा में रेठू, गोंदी और निसोरा से भी जानते हैं। इसके पत्ते थोड़े लंबे और गोल होते हैं। इसके फल भी गोल होते हैं। इसे झुमकों में पुष्प लगते हैं और जनवरी फरवरी में फल आने शुरू हो जाते हैं। इसके फल सुपारी के बराबर होते हैं। मार्च और अप्रैल मास में इसके फल पक जाते हैं। ये फल कच्ची अवस्था में हरे रंग के और पक जाने के बाद पीले नारंगी रंग के हो जाते हैं। इसके फल और पत्ते बहुत ही चिकने होते हैं। पके हुए फल स्वाद में बहुत मीठे होते हैं। कच्चे लसोड़ा का साग और अचार बनाया जाता है। पके हुए लसोड़े मीठे होते हैं और अंदर गोंद की तरह चिकना मीठा रस होता है। लसोड़ा शीतल प्रकृति का होता है। ayurveda के अनुसार यह मधुर, कसेला, शीतल, ग्राही, कृमिनाशक, जहर को मिटाने वाला और केशों के लिए हितकारी है। यह अग्नि को बढ़ाता है और पाचक तथा मूत्रल है। यह कफ निकालने वाला और अतिसार तथा जलन को मिटाता है। यह पेट तथा सीने के लिए बहुत लाभकारी है और गले की सूजन में फायदेमंद है। यह पेशाब की जलन, बुखार, दमा और सूखी खांसी मिटाता है और छाती के दर्द को दूर करता है। इसके पक्के फल शीतल और मधुर तथा पुष्टिकारक होता है। दोस्तों, लसोड़ा औषधीय गुणों का भंडार है। तो आइए जानते हैं कि लसोड़ा का प्रयोग किस प्रकार से किया जाता है। इसकी कोपलों को खाने से पेशाब की जलन और सुजाक तथा मूत्रदाह मिटता है। इसके पक्के फल को मुंह में रखकर चबाकर रस को उतारने से सीना नर्म हो जाता है। इसकी छाल भी बहुत फायदेमंद होती है। इसके छाल का काढ़ा बनाकर पीने से और कपूर के साथ मिश्रण करके सूजन पर लगाने से सूजन भी उतर जाती है। दोस्तों, इसकी छाल को पानी में उबालकर ठंडा होने के बाद उस पानी से कुल्ला करने से मसूड़े मजबूत बनते हैं और दांतों का दर्द दूर होता है। इसकी छाल को पानी में उबालकर ठंडा होने के बाद इस पानी से गरारे करने से गले की बैठी हुई आवाज़ खुल जाती है। लसोड़ा की छाल को पानी में उबालकर सुबह और शाम दो बार पीने से बार बार आने वाला ज्वर उतर जाता है। इसकी छाल को पानी में घिसकर पीने से अतिसार मिटता है। इसके अलावा इसकी छाल को चने की छाल के साथ पीसकर पीने से हैजा में बहुत फायदा होता है। यह महिलाओं के लिए भी बहुत फायदेमंद है। लसोड़ा के कोमल पत्तों को पीसकर रस निकालकर पीने से श्वेत प्रदर मिटता है। यह प्रमेह मिटाता है और धातु रोग में फायदेमंद है। इसके कोमल पत्तों को लेकर रात में पानी में भिगोकर रखें। सुबह उठकर पत्तों को मचलकर पानी को छानकर पीने से पेशाब के साथ धातु का जाना बंद हो जाता है। यह प्रयोग लगभग एक से दो सप्ताह तक करना चाहिए। इसके अलावा पेशाब की जलन मिटती है और प्रमेह रोग नष्ट होता है। तो दोस्तों, हम आशा करते हैं कि आज की ये जानकारी आपके जीवन में लाभकारी सिद्ध हो। अगर आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और अभी सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे ये वीडियो उन लोगों तक पहुंच सके जिनको इसकी ज़रूरत है। धन्यवाद।